और पैसे से जिंदगी की सारी खुशियां जीती जा सकती।
इन लोगों को इन्हीं की भाषा में जवाब दूंगा।
प्रेम के पास इतने पैसे कहाँ से आए?
हमें खुश करोगे तो थोड़े पैसे तुम्हें भी तो मिलेंगे ना।
पर सोचिए, जब भैया को इस बारे में पता चलेगा तो आपका क्या होगा?
शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
शीला, जल्दी नाश्ता लाओ।
हाँ ला रही हूँ।
आज फिर तुम्हारी वजह से ऑफिस लेट हो जाऊंगा। जरा जल्दी बना दिया करो ना।
अरे अब क्या नाश्ता रात से बनाना चालू करूं? बन गया है ना, खाओ।
अरे दूध कहाँ है?
प्रेम को भेजा है दूध लाने, अभी तक नहीं आया। लो आ गया।
भाभी दूध।
कहाँ रह गए थे इतनी देर तक? तुम्हारी वजह से तुम्हारे भैया मुझ पर गुस्सा कर रहे थे। अब जाओ, खड़े क्या हो, जाकर दूध गर्म करके लेकर आओ।
जी अभी लेकर आता हूँ।
तुम उस पर क्यों बरस रही हो? एक तो सारा काम उससे कराती है और दूसरों का गुस्सा उस पर निकालती हो। घर का नौकर नहीं है वो।
नौकर नहीं है, लेकिन नौकर से कम भी नहीं है। अरे बचपन से माँ बाबूजी ने उसे पाल पोस कर इतना बड़ा किया है, हमारी थोड़ी सी काम में मदद कर देगा तो क्या जाएगा। और आप ना ज्यादा बोलो मत, चुपचाप नाश्ता करो और ऑफिस के लिए निकलो।
बात करना ही बेकार है।
भैया ये लीजिए गर्मा गर्म दूध।
भाभी मेरा नाश्ता।
<laughs> अरे करिश्मा आओ ना, आओ आओ, आ बैठ। तेरे फेवरेट आलू के पराठे बनाए हैं।
अच्छा।
करिश्मा, कैसे कपड़े पहने हैं ये? कितनी बार बोला है कि ढंग के कपड़े पहना करो।
ओफो भैया, आप कितने ओल्ड फैशन हो। आज की डेट में ना ये सब चलता है और आप ज्यादा रोका टोका मत करो। भाभी आप समझाती नहीं हो क्या भैया को?
अरे इनकी तो आदत ही है बोलने की, तू इनकी बात पर ध्यान मत दे, मजे से नाश्ता कर। <laughs>
मेरी तो कोई सुनता ही नहीं है।
दही चाहिए?
हाँ। आ, प्रेम, मेरे रूम की एसी ऑन नहीं हो रही है, नाश्ता करने के बाद एक बार देख लोगे क्या?
जी।
भाभी बहुत अच्छा बनाया।
क्या हुआ, पता चला क्या गड़बड़ है?
आ, नहीं, चेक करना पड़ेगा।
लो, अब ठीक हो गया।
अच्छा, मतलब आपने मुझसे झूठ कहा?
हाँ, मैंने झूठ कहा, इसलिए कहा ताकि तुम मेरे इस कमरे में आ सको। तुम्हारे साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करना था और थोड़ा खुश होना था। क्यों, तुम्हें बुरा लगा क्या?
नहीं, तुम्हारे साथ ही तो मुझे अच्छा लगता है।
तो बस जैसा कहती हूँ वैसा करते जाओ। सच में प्रेम, जब भी तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करती हूँ ना, ऐसा लगता है जैसे मुझ में एक जान सी आ जाती है।
आगे भी तो हमें साथ ही रहना है जिंदगी भर। बस कुछ महीनों में मुझे अच्छी जॉब लग जाए, फिर शादी की बात करूंगा भैया से।
अ, अ, मैंने तुम्हें सिगरेट लाने के लिए कहा था, तुम लेकर आए?
पहले तुम ये बताओ कि सिगरेट पीना कब छोड़ोगी? अरे बाबा, अगर भाभी को पता चल गया तो?
कैसे पता चलेगा? और वैसे भी मैं बड़ी हो गई हूँ, अपने मन की कर सकती हूँ। तुम तुम सिगरेट दो मुझे।
हाँ हाँ दे रहा हूँ, लो। और मैं जाता हूँ।
ओके।
हाय काजल।
कब से फोन कर रही थी, तुम फोन क्यों नहीं उठा रही थी?
सॉरी सॉरी, मैं वो प्रेम के साथ थी इसलिए।
ओहो यार, जिंदगी की मजे ना सिर्फ तुम ही ले रही हो। घर में एक ही लड़का है, जब चाहे पटा लो, जो चाहे मंगा लो।
अच्छा सुन, तू ज्यादा नजर मत लगा, हाँ? थोड़ा टाइम दे, उसके बाद मैं तेरी मुराद भी पूरी कर दूंगी।
सच्ची यार, तेरे मुंह से ना उस प्रेम की ना इतनी तारीफ सुनी है ना कि बस।
ये सब छोड़, तू ये बता तूने फोन क्यों किया है?
तू घर आ जा, मम्मी बाहर गई है, मिलके ना खूब मस्ती करेंगे।
ओके ठीक है, चलो आती हूँ, बाय।
कैसी लग रही हूँ मैं?
ये सब क्या है?
क्या है मतलब? आपको मेरी नाइटी पसंद नहीं आई क्या?
अरे वो बात नहीं है, लेकिन इस उम्र में ये सब अच्छा नहीं लगता।
अब क्या पति पत्नी उम्र देखकर प्यार करेंगे?
तुम भी ना समझने की कोशिश करो, शादी के इतने साल हो गए और तुम्हारी हरकतें हैं कि खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही हैं। अच्छा सुनो, बैठो, एक गुड न्यूज है। करिश्मा के लिए एक अच्छा सा रिश्ता आया है, मैंने उन्हें कल बुलाया है। तुम करिश्मा को अच्छे से तैयार कर देना।
<laughs> ठीक है।
अब सोते हैं, तुम भी सो जाओ।
ये भाभी ने सुबह भी इतना सारा खाने का सामान मंगाया, समोसा, पकौड़े, चकली और अब ये मिठाई। कोई खास आने वाला होगा।
अरे आप लोग तो कुछ लिए ही नहीं, लीजिए लीजिए।
<laughs> जी आपकी बहन को देखकर ही मन भर गया, इतनी सुंदर है। हमें लड़की बहुत पसंद है, अगर आपकी हाँ है तो रिश्ता पक्का कर लेते हैं।
जी बिल्कुल, हमारी बहन करिश्मा बहुत किस्मत वाली है कि इतने बड़े घर में बहू बनने जा रही है।
अरे प्रेम, तुम तुम वहां क्यों खड़े हो? मिठाई दो। पता है तुम्हें, हमारी करिश्मा का रिश्ता पक्का हो गया है। ये लीजिए, मुंह मीठा कीजिए, लीजिए। अरे एक दूसरे को खिलाओ।
तुम तुमने तो मुझे डरा दिया।
डरा दिया बस। और तुम क्या कर रही हो? किसी और से शादी, ये सब चल क्या रहा है करिश्मा?
मतलब अब मैं बड़ी हो गई हूँ, शादी की एज हो गई है मेरी, तो शादी तो होगी ना। इसमें गलत क्या है?
करिश्मा ये सब क्या बकवास कर रही हो तुम? तुम अच्छे से जानती हो हम कई महीनों से एक साथ हैं, एक दूसरे से प्यार करते हैं, और मैं नौकरी ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ, और जैसे मुझे नौकरी मिल जाएगी तो सही समय पर मैं भैया और भाभी से हम दोनों की शादी के बारे में बात भी कर लूंगा।
एक मिनट, मैंने कब कहा कि मुझे तुमसे शादी करनी है?
मतलब?
मतलब ये कि हम दोनों साथ थे, हमने अच्छा टाइम स्पेंड किया, तुमने मुझे दारू, सिगरेट सब कुछ दिया, यहाँ तक कि बेड पर भी, you know what I mean, वहां पर भी तुम बहुत अच्छे हो। बट शादी के लिए इतना सब इनफ नहीं होता ना। शादी के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है पैसा, और पैसे से जिंदगी की सारी खुशियां जीती जा सकती। और तुम तो जानते ही हो सुकेश कितना अमीर है। अब तुम ही बताओ, सामने से लक्ष्मी खुद मेरे माथे पे तिलक लगाने आ रही है और मैं मुंह फेर लूं?
इसका मतलब करिश्मा तुमने मुझसे कभी प्यार किया ही नहीं।
<laughs> नहीं, कभी नहीं, सिर्फ अपनी जरूरतों को पूरा किया है। और तुम्हें भी तो अच्छा ही लगा ना। अच्छा चलो ये सब छोड़ो, देखो मुझे ना बहुत नींद आ रही है, अगर मैं सोऊंगी नहीं तो मेरी आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स आ जाएंगे। और तुम तो जानते हो मैं अपनी ब्यूटी को लेके कितनी कॉन्शियस हूँ, वो भी इस वक्त जब मेरी शादी का टाइम है। एक काम कर, इसे फेंक देना, ओके? Good night.
आज हम जिंदगी की नई शुरुआत करने जा रहे हैं, उसके लिए एक छोटा सा गिफ्ट।
वाह, इतना कीमती गिफ्ट।
तुमसे ज़्यादा कीमत नहीं है इसकी, पहना दूँ? अब इसकी कीमत डबल हो गई।
क्या हुआ?
वो मैं आता हूँ अभी।
भाभी नमस्ते।
नमस्ते।
मैंने सोचा मैं आपका हालचाल पूछ लूं क्योंकि करिश्मा भी गई हुई है तो।
अरे बहुत अच्छा किया। प्रेम, चाय नाश्ता लेकर आओ काजल के लिए।
जी भाभी।
काजल तुम बैठो, मैं आती हूँ एक मिनट में।
जी जी जी।
जी पानी।
वैसे फिटनेस बहुत अच्छी बनाई है तुमने।
जी thank you. आप चाय, ठंडा कॉफी क्या लेंगी?
मुझे तो तुम चाहिए, मिलोगे क्या? वैसे करिश्मा की चॉइस को मानना पड़ेगा, डायमंड ढूंढा है उसने।
मतलब आपको मेरे और करिश्मा के बारे में पता था?
आपके बारे में? अरे मुझे आप दोनों के बारे में क्या क्या नहीं पता है ये पूछिए। आप लोग कब मिलते हो, कहाँ मिलते हो, दिन में कितनी बार मिलते हो और क्या क्या करते हो, सब कुछ बारीकी से पता है। वैसे करिश्मा की तरह मेरे भी शौक है, इंटरेस्टेड हो तो बता देना, माला माल कर दूंगी।
अरे भाई क्या बातें चल रही है दोनों के बीच?
कुछ नहीं भाभी, मैं इसे चाय बनाने के लिए मना कर रही थी, मैं फिर कभी आती हूँ।
ठीक है, आती रहना। हाँ।
<laughs> जी जी।
अरे करिश्मा तुम?
कैसे हो भाभी?
मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो?
मैं भी ठीक हूँ।
प्रेम, करिश्मा आ गई, पानी लेकर आओ। आओ। अरे ये लो, इनका फोन आ गया। अरे अच्छा हुआ आपका फोन आ गया, करिश्मा आई है।
पानी।
अरे नहीं नहीं, अभी आई है। आप कब तक आ जाओगे? ठीक है, जल्दी आ जाना। और बता, ससुराल में सब कैसे?
भाभी शाम तक हूं ना मैं यहाँ पे, आराम से बात करेंगे, ठीक है? फिलहाल मैं बहुत थक गई हूँ, मुझे रेस्ट करना है, प्लीज।
अच्छा ठीक है बाबा, जाकर रेस्ट कर ले। मुझे भी ना पड़ोस में थोड़ा सा काम है, दो घंटे में वापस आऊंगी, फिर खूब सारी बातें करेंगे।
ठीक है। um, प्रेम, मेरी चाय मेरे रूम में ले आओगे?
चाय।
अब देखते ही रहोगे या फिर कुछ करोगे भी? देखो, आओ बैठो। देखो, मैं जानती हूँ कि तुम मुझसे बहुत नाराज हो, पर मैं क्या करती, भैया भाभी की बात टाल तो नहीं सकती ना, इसीलिए शादी करनी पड़ी। पर सच में वहां पर मैंने हर वक्त हर सेकंड सिर्फ तुम्हें मिस किया। मैं इसीलिए तुमसे यहाँ मिलने आई। देखो, अब और परेशान मत करो। I really missed you, I missed you a lot.
अच्छा हुआ करिश्मा जो तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया और तुम मेरे पास लौट आई। अब देखना, जल्दी ही मैं तुम्हें कहीं दूर लेकर चला जाऊंगा। I love you.
Shit, time क्या हो रहा है? शिट, बहुत टाइम हो गया, मुझे ससुराल भागना पड़ेगा वरना सुकेश घर सर पर उठा लेगा।
अरे करिश्मा, मेरी बात सुनो, छोड़ो नहीं ये सब। अब हमें क्या लेना देना है अब उससे। देखो, मेरी नौकरी लगते ही हम हमेशा के लिए कहीं दूर भाग चलेंगे।
क्या?
क्या हुआ?
तुम पागल हो गए हो क्या? सिर्फ दो पल तुमसे मिली तो तुम्हें लगा कि मुझे तुमसे प्यार हो गया। हाँ? एक्चुअली बात यह है कि सुकेश ना बेड पे थोड़ा ढीला है, इसीलिए तो मैं तुम्हारे पास आई थी। इससे ज्यादा उम्मीद मत रखना मुझसे। हाँ? <laughs> और एक बात बताओ, तुमने ये कैसे सोचा कि मैं इतनी मालदार पार्टी को छोड़कर तुम जैसे फटीचर के साथ जाऊंगी? डार्लिंग, करिश्मा नाम है मेरा, रानी बनकर जीना मेरे नसीब में है। लेकिन एक काम कर सकते हैं, देखो तुम टेंशन मत लो। हाँ, तुम्हें भी खुश रखूंगी मैं। एक मिनट। हाँ, अरे लो, अब से तुम्हें मेरे साथ टाइम स्पेंड करने के पैसे भी मिलेंगे। <laughs> वो क्या है ना, अमीर बीवी हो गई हूँ तो थोड़े बहुत फायदे तो उठाने पड़ेंगे ना मुझे। वैसे इसमें तुम्हारा भी फायदा है, अब तुम कोई नखरे नहीं करोगे, राइट?
बस बहुत हो गया। तो मतलब मैं तुम्हारे लिए सिर्फ यूज करने की चीज था?
हाँ तो इसमें दिक्कत क्या है? तुम जिस काम के लिए परफेक्ट हो उसके पैसे दे रही हूं मैं तुम्हें। हाँ, और प्लीज ये पुराने जमाने वाली सोच को ना खत्म करो, इस मोमेंट को जियो ना, मस्त रहो, खुश रहो। अच्छा सुनो, अब मेरा जब मन करेगा ना तब मैं तुमसे मिलने आऊंगी। <laughs>
जिस लड़की से मैंने प्यार किया उसने बस मुझे सामान बनाकर छोड़ दिया, इस्तेमाल करने की चीज समझा मुझे। हमेशा नकारा बोल बोल के मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। अगर आज मेरे पास पैसे होते तो ये लोग मेरे साथ ऐसा नहीं करते, मेरी भी कुछ अपनी अहमियत होती है।
वैसे करिश्मा की तरह मेरे भी शौक है, इंटरेस्टेड हो तो बता देना, माला माल कर दूंगी।
लेकिन अब मैं इन लोगों को इन्हीं की भाषा में जवाब दूंगा। मुझे इस्तेमाल करने की चीज समझते ना ये लोग, इसी को मैं अपना हथियार बनाऊंगा। हेलो काजल, तुमसे मिलना चाहता हूं मैं।
क्या पोहा बना है, मस्त। ए प्रेम,
जी भैया।
कहाँ चल दिए सुबह सुबह? बैठो हमारे साथ नाश्ता करो।
कुछ काम धाम तो करता नहीं है, मुफ्त की रोटियां ही तोड़ो।
क्या बोलती रहती हो तुम भी, बैठो नाश्ता करो।
नहीं भैया, आप लोग खाइए, मुझे कुछ काम है, चलता हूँ।
चलता हूँ। आज इसे हो क्या गया है?
आपको क्या करना है? और एक बात कहूँ, अगर इतनी ही चिंता है ना तो हमारी और हमारी ख्वाहिशों की करो।
तुम फिर शुरू हो गई, अभी भी तुम्हारी रंगीनियत खत्म ही नहीं हो रही है। अजीब है।
आखिरकार आज मेरा सपना पूरा हो गया। आओ, खड़े क्यों हो? बैठो, बोलो क्या लोगे? कुछ ठंडा या कुछ?
आ, तुमने मुंह मांगी कीमत कही है देने को।
बिल्कुल, बस मुझे भी करिश्मा की तरह खुश कर दो, फिर जो मांगोगे वो मिलेगा।
ये देखो इसके कमरे की हालत, खुद तो सुबह सुबह पता नहीं कहाँ निकल जाता है और सारा काम मुझे ही करना पड़ता है। ये देखो, टाकने वाली शर्ट इसने यहाँ रख रखी है। प्रेम के पास इतने पैसे कहाँ से आए?
ये रहा तुम्हारा पेमेंट। वैसे करिश्मा ने सही कहा था, तुम्हारे साथ समय बिताने के बाद लाइफ में क्या मिसिंग था वो पता चल गया।
ठीक है, चलता हूँ।
रुको, आजकल सुबह सुबह कहाँ जाते हो?
वो भाभी, मैं अपने लिए नौकरी ढूंढ रहा हूँ।
नौकरी ढूंढ रहे हो? और ये इतने सारे पैसे कहाँ से आए? मैं पूछ रही हूँ, इतने सारे पैसे कहाँ से आए?
वो वो भाभी, वो मेरे एक दोस्त ने दिए हैं आप मेरे पास रखने के लिए।
अच्छा, ऐसा कौन सा अमीर ज्यादा आ गया जो तुम्हें इतने पैसे रखने के लिए दे रहा है?
भाभी आप उसे नहीं जानती, लाइए पैसे लाइए।
अगर मुझे पता चला ना कि बाहर कुछ गलत काम कर रहे हो तो इस घर से सीधा धक्के देके बाहर निकालूंगी तुम्हें, समझे?
हाँ काजल, तुम्हारे घर के बाहर ही हूँ, बस पहुँच ही गया।
आ जाओ, तुम्हारे लिए भी एक सरप्राइज है। आज ना कुछ नया ट्राई करेंगे।
आ, काजल वो तुम कह रही थी ना कुछ नया ट्राई करेंगे, मतलब?
कितने बेसब्र हो तुम, सरप्राइज है यार। चलो तुम्हें तुम्हारा सरप्राइज बताती हूँ। लेकिन आज तुम्हें तुम्हारा सरप्राइज खुद पहचानना पड़ेगा। आ जाओ, प्रेम आ गया है।
पहचाना?
आ, नहीं
अब पहचाना?
नहीं नहीं पहचाना।
तो पहचानो अपने सरप्राइज को।
करिश्मा तुम?
कैसा लगा मेरा सरप्राइज?
क्या प्रेम, तुमने मुझे नहीं पहचाना? हाँ, तुम्हारा पुराना प्यार हूं मैं।
तो क्या है ना, आज हमने सोचा कि तुम्हारे साथ भी कुछ वक्त बिता लिया जाए, इसीलिए मैंने करिश्मा को भी बुला लिया।
क्या हुआ प्रेम? कम ऑन, देखो हम तीनों सब कुछ जानते हैं, फिर ये हेजिटेशन कैसी? हाँ, और मैं तो बहुत ज्यादा खुश हूँ कि तुमने मेरी फ्रेंड काजल की बात मान ली, वरना तुम क्या करते, वही दो रुपए की सड़ी हुई जॉब ढूंढते अपनी, है ना? इसमें देखो तुम्हारा फायदा ही फायदा है। हमें खुश करोगे तो थोड़े पैसे तुम्हें भी तो मिलेंगे ना।
चलो अब टाइम वेस्ट मत कर, अंदर रूह हमारा इंतजार कर रहा है।
चले
चले।
<laughs> भाभी, करिश्मा अपना ससुराल कितने अच्छे से संभाल रही है और आप लोग कितना परेशान हो रहे थे उसको लेके। कितना खुश है वो अपने ससुराल में।
हाँ ये बात तो तुम्हारी बिल्कुल।
अरे काजल, तुम कब आई? सब ठीक है ना?
हाँ जी भैया, बस भाभी से मिलने आई थी।
अच्छा तुम लोग बातें करो, मैं ऑफिस चलता हूँ।
हाँ आप तो ऑफिस ही जाओ, आपके पास टाइम ही कहाँ है कि किसी के साथ बैठकर प्यार से दो बातें कर सके।
शीला, ये कोई समय है ये सब बात करने का? घर पे कोई आया है, तुम भी ना कहीं भी शुरू हो जाती हो।
भाभी, कुछ हुआ है क्या? सब ठीक तो है?
हाँ काजल तुम्हें क्या बताऊं, इन्हें तो मेरी कुछ पड़ी ही नहीं है। जब तक करिश्मा थी तब तक तो उससे मैं अपने दिल का दुखड़ा रो देती थी, लेकिन उसके जाने के बाद तो बिल्कुल अकेली ही पड़ गई हूँ।
अगर आप चाहो तो मैं आपकी मदद कर सकती हूँ।
हेलो काजल, इतनी रात में सब ठीक है ना?
कहाँ ठीक हूँ, तुम्हारी काजल तुम्हारे लिए तड़प रही है।
काजल इतनी रात में, देखो कल सुबह आता हूँ मैं, ठीक है?
अच्छा अच्छा ठीक है, पर तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है।
क्या?
एक एड्रेस भेज रही हूँ, कल सुबह ग्यारह बजे पहुंच जाना। और हाँ, काम होने के बाद तुम्हें तुम्हारे पैसे वहीं मिल जाएंगे।
अरे लेकिन काजल। हेलो, कोई है? Excuse me. Address तो काजल ने यहीं का दिया था, पर यहाँ पर तो कोई है ही नहीं। हेलो, हाँ काजल मैं पहुंच चुका हूँ, पर यहाँ पर तो कोई है ही नहीं।
तो पहुंच गए? वो आ रही है, तुम बस तैयार रहो।
सुनिए, ये मेरा पहली बार है तो थोड़ा सा नर्वस हूँ। I hope आप मुझे समझ सकते हैं।
कोई बात नहीं, शुरुआत मैं कर दूंगा, फिर धीरे धीरे आप भी कंफर्टेबल हो जाएंगी।
प्रेम, तुम?
भाभी मुझे नहीं पता था कि आप यहाँ पर हो। भाभी मैं यहाँ से जाता हूँ, अब मैं किसी से कुछ नहीं कहूँगा। I am sorry.
प्रेम, एक मिनट, कितना बोलते हो तुम? मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है, मेरी आंखों के सामने हीरा था और मैं देख ही नहीं पा रही थी।
भाभी
मुझे काजल ने बताया था तुम्हारे बारे में, लेकिन मुझे नहीं पता था कि वो इंसान तुम ही हो। और सच कहूं तो मैं बहुत खुश हूं। ये लो पैसे, और जो तुम करने आए हो वो करो।
पर भाभी ये सब मैं, मैं नहीं नहीं प्रेम, वो सिर्फ गुस्से में लिया हुआ एक फैसला था जो जो आज तुम्हारे लिए दलदल बनता जा रहा है, लेकिन अब नहीं। हाँ, पैसे हो गए मेरे पास, मैं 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 कल ही यहां से चला जाऊंगा। हाँ, और ऐसी जिंदगी नहीं जी सकता मैं।
तुम्हारे भैया को सुलाकर आई हूँ और तुम्हारे लिए स्पेशल बादाम का दूध लाई हूँ। अब मेहनत करनी है तुम्हें तो एनर्जी तो लगेगी ना।
देखिए भाभी, आप मुझसे जो कुछ भी चाह रही हैं वो नहीं होगा, मैं नहीं कर सकता वो सब। आप प्लीज चले जाइए कमरे से।
नहीं कर सकते मतलब? और तुम्हें अचानक से अच्छा बनने का भूत कब से सवार हो गया? अपनी बकवास बंद करो, वरना तुम्हारे भैया को दो मिनट में बता दूंगी कि आजकल क्या करते हो और इतने कमजोर कैसे हो रहे।
हाँ तो बता दीजिए ना, मैं नहीं डरता हूं। अगर मैंने गलत काम किया था तो आप भी आई थी मेरे पास। पर सोचिए, जब भैया को इस बारे में पता चलेगा तो आपका क्या होगा। आपके लिए बेहतर यही है कि चुपचाप यहां से चले जाइए।
बदतमीज!
आप मुझे इतना भी मत उकसाइए कि मैं भूल जाऊं कि आप मेरी भाभी हैं।
शीला, तुम और प्रेम,
अब भैया ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा आप समझ रहे हैं। मेरा तो भाभी में कोई इंटरेस्ट भी नहीं है, लेकिन ये लोग जबरदस्ती मुझे यूज कर रहे हैं। मैं तो इनफैक्ट यहां से चले जाना चाहता हूं, लेकिन फिर भी ये लोग मेरे साथ गलत करना चाहते हैं, जबरदस्ती कर रहे हैं मेरे साथ।
नहीं, ये प्रेम झूठ बोल रहा है। अब सुनिए, मेरी बात का यकीन कीजिए, ये झूठ बोल रहा है।
मैंने सब सुन लिया है, सच क्या है और झूठ क्या है। तुम प्रेम के साथ जबरदस्ती, छी! तुम जैसी औरतों को तो सड़क पे फेंक देना चाहिए। चलो
ये क्या करे, छोड़िए मेरा हाथ। मैं कहीं नहीं जाऊंगी।
चल चल
बोलो ना, छोड़ो मुझे। बोलो ना, मैं कहीं नहीं जाऊंगी।
चल चल
मैंने कहा ना मैं कहीं नहीं जाऊंगी। अगर ये घर तुम्हारा है तो मेरा भी है। और तुमने मेरी जरूरतें, मेरी ख्वाहिशों के बारे में कभी सोचा नहीं ना? अरे तुम मुझे क्या बदनाम करोगे? मैं खुद तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती, इसलिए तुम निकलो इस घर से बाहर, निकलो।
छोड़ छोड़। ये घर मेरा है और मेरा ही रहेगा, निकलेगी तो तू।
अगर तुम्हारे जीते जी इस घर में नहीं रह सकती तो तुम्हारे मरने के बाद इस घर में रहूंगी।
भैया भैया भैया, भाभी ये क्या किया आपने? अरे सोच क्या रही हैं आप? एम्बुलेंस बुलाइए।
तुम किसी को फोन नहीं करोगे। देखो, अगर मैं फंसी ना तो मैं तुम्हें भी फंसाऊंगी, इसलिए मेरी बात चुपचाप मान लो और इस लाश को ठिकाने लगाओ। हम एक काम करते हैं, इसे ना पीछे वाले गार्डन में दफनाएंगे और और कोई पूछेगा तो यही कहेंगे कि ये बाहर गया है। चलो प्रेम जल्दी करो।
अब, हाँ मैं फावड़ा लेकर आता हूँ।
हाँ जल्दी जाओ। तुम आ गए, चलो उठो। इस वक्त कौन आ गया? रुको मैं देखती हूँ। एक काम करो, इसे अंदर ले चलो चलो।
करिश्मा तुम?
क्या हुआ भाभी, दरवाजा खोलने में इतना टाइम क्यों लगा?
वो ब, कुछ क, काम।
भैया कहाँ है भाभी?
वो ब, वो ब,
भैया, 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 भैया,
करिश्मा, करिश्मा,
भैया, भैया, भैया क्या हुआ भैया? उठो।
हाँ, मेरी बात सुनो।
भाभी क्या हुआ भैया को? किसने मारा उन्हें? भाभी बोलो ना कुछ।
करिश्मा मेरी बात सुनो। हो गई गलती, मैंने मारा इस आदमी को।
आपने मेरे भाई का खून कर दिया, इतनी गिर गई है आप।
गिरी हुई मैं हूं या तुम हो, मुझे सब पता है। इस घर में रहते हुए तुम प्रेम का कैसे फायदा उठा रही थी, और अगर मैं वही करना चाह रही हूं तो मैं गिरी हुई बन गई। हाँ
आप और प्रेम,
अरे मुझे भी अगर प्रेम के साथ थोड़ी सी खुशी मिल गई तो उसमें गलती क्या है?
तो मेरे भैया को मारना जरूरी था क्या?
करिश्मा, मुझे इसे मारने का कोई इरादा नहीं था, लेकिन मैं क्या करती, परेशान हो गई थी इससे। हम दोनों शादीशुदा होकर भी शादीशुदा नहीं थे, और अगर अब मुझे प्रेम के साथ थोड़ी सी खुशियां मिल रही थी तो उसमें बुरा ही क्या है? देख, इस लाश को ठिकाने लगाने में मेरा साथ दे, वरना तुम्हारे ससुराल में अगर तुम्हारी इस हरकत के बारे में पता चल गया ना तो तुम करोड़पति से रोडपति बन जाओगी। इसलिए ज्यादा सोचो मत, इस लाश को ठिकाने लगाने में मेरी मदद करो। चल अब देख क्या रही है, चल उठो उठो।
रुको रुको,
पुलिस, पुलिस यहाँ क्या कर रही है?
किसने मारा इनको?
इंस्पेक्टर साहब, इसने, इस प्रेम ने मेरे पति को मारा है, और इंस्पेक्टर साहब ये ना हम दोनों को भी ब्लैकमेल कर रहा है और बोल रहा है कि हम इस लाश को ठिकाने लगाने में इसकी मदद करें। अच्छा हुआ आप आ गए, इसे ले जाइए।
हाँ सर, इसी ने मेरे भाई को मारा है, कातिल है ये।
पता था मुझे कि तुम दोनों का कोई ईमान नहीं है। अरे जो अपने पति और अपने भाई की नहीं हुई वो मेरी क्या होंगी। अच्छा हुआ सर आप सही समय पर आ गए, मैंने ही आपको कॉल किया था।
ये देखिए
मारने की क्या जरूरत थी भाभी, वो मर गए।
करिश्मा, मुझे इसे मारने का कोई इरादा नहीं था, गलती से मर गया। अरे ये मेरी बात ही नहीं मान रहा था, मुझे घर से बाहर निकाल रहा था।
सर, भाभी ने भैया को मारा है। जब मैंने इनको धमकी दी कि मैं सबको बता दूंगा तो उल्टा मुझे ही डराकर इन्होंने चुप करवा दिया। मुझे लगा कि अगर मैं करिश्मा को बुला लूंगा तो वो भाभी को संभाल लेगी, इसलिए मैंने मौका देखकर करिश्मा को कॉल कर दिया। पूरी बात बाद में बताऊंगा, तुम बस तुरंत आ जाओ। हाँ सर, मैंने करिश्मा को इसीलिए बुलाया ताकि वो भाभी का असली चेहरा देख सके और पुलिस को कॉल कर दे, लेकिन हुआ उल्टा, क्योंकि सर इसकी नजर प्रॉपर्टी पर थी और सर ये कुछ महीनों से मेरे साथ जबरदस्ती कर रही थी।
कमीने, ये सब बताकर अपने आप को बेबस दिखा रहा है। इंस्पेक्टर साहब, ये बिल्कुल झूठ बोल रहा है। हमने इसके साथ कोई जबरदस्ती नहीं की, इसका कोई फायदा नहीं उठाया, बल्कि यही हमसे पैसा ऐंठ रहा था।
चुप रहिए। आपको जो भी कहना थाने में चलकर कहना। बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज दो और इनका बयान दर्ज करो। ले चलो इनको, चलिए।
इंस्पेक्टर साहब हमारी बात सुनिए, हमने कुछ नहीं किया सर, हमारी बात सुनिए।